Hello guys, welcome my channel guys, स्वागत है एक बार फिर से आपका एक और वीडियो में। तो यहाँ पर साइंस के बेहतरीन 50 प्रश्न करने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है। बेहतरीन 50 प्रश्न और 50 के 50 प्रश्न जो है आपके एग्ज़ाम में आने की संभावना इनकी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि सारे के सारे प्रश्न जो हैं वो इतने इंपॉर्टेंट हैं कि किसी न किसी एग्ज़ाम में पूछे जरूर जा चुके हैं। तो चलिए देखिएगा। तो सबसे पहला प्रश्न यहाँ पे देखेंगे, साइंस के प्रश्नों की हम यहाँ सीरीज लेकर आए हैं। तो 50 प्रश्न यहाँ पे करने हैं। इससे पहले मैंने इसके कई सारे सेट डाल रखे हैं, तो प्रश्नों का लेवल एक बार ज़रूर देखेगा, दस प्रश्न सॉल्व करने के बाद उसके बाद पूरा वीडियो वॉच कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं। तो कहते हैं कि निम्नलिखित में से किसकी तरंग दैर्ध्य दीर्घतम है, यानी कि जो वेवलेंथ है इसमें से सबसे ज़्यादा किसकी है। तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर जो आपकी आवृत्त विकिरण है ना, इसका होता है। क्या होता है? आवृत्त विकिरण की तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होती है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अब अगले प्रश्न में कहते हैं कि हाइड्रोजन के रेडियो सक्रिय समस्थानिक को क्या कहते हैं। जो हाइड्रोजन के बेसिकली यहाँ पे जो रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स हैं उनको क्या कहा जाता है। तो याद रखेंगे उसको कहा जाता है यहाँ पे ट्राइटियम। क्या होता है? ट्राइटियम जो है ये इसका आइसोटोप्स है हाइड्रोजन का। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अब अगले प्रश्न में देखिएगा तो कहते हैं कि जब तक बाह्य बल ना लगाया जाए ऐसा कौन सा गुण है जिसके कारण किसी पिंड का वेग स्थिर रहता है। ठीक है, तो देखिएगा जब किसी, इसका कौन सा यहाँ पर रहेगा तो देखेंगे तो इसमें क्या होगा, अगर बाह्य बल ना लगाया जाता है तो ऐसा कौन सा गुण है जिसके कारण पिंड का वेग स्थिर रहता है, वो होगा आपका जड़त्व। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? जड़त्व हो जाएगा, जो ऑप्शन डी में है आपका, तो डी इसका सही हो जाएगा, जड़त्व इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर अगला देखें तो अगला प्रश्न बहुत अच्छा है। इसमें कहते हैं निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। आपको जो चार पॉइंट तीन पॉइंट दिए इनके विचार करिए। तो कहते हैं कि प्रकाश तरंगे निर्वात में गमन कर सकती है, यानी कि जो आपकी लाइट वेव्स होती हैं वो वैक्यूम में ट्रेवल कर सकती हैं, बिल्कुल सही कहा गया। फिर कहते हैं कि प्रकाश तरंगों का अपवर्तन हो सकता है, बिल्कुल प्रकाश तरंगों का अपवर्तन भी होता है। फिर कहते हैं कि प्रकाश तरंगे विद्युत चुंबकीय होती हैं, यानी कि जो प्रकाश तरंगे हैं, जो लाइट वेव्स हैं, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक भी होती हैं, तो इसका यहाँ पे भी ये सही पॉइंट है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, वो आपका हो जाएगा ए वाला, यानी कि एक दो तीन, तीनों पॉइंट यहाँ पर बिल्कुल सही कहे गए हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा। अब अगले प्रश्न में कहते हैं कि खतरा संकेतों के लिए लाल रंग का प्रयोग क्यों किया जाता है। ठीक है, तो जो खतरा संकेतों के लिए जो लाल रंग का प्रयोग किया जाता है बेसिकली वह क्यों किया जाता है, तो ये तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है। तो इसका राइट आंसर होगा यहाँ पर कि लाल प्रकाश का सबसे कम प्रकीर्णन होता है। ठीक है, तो लाल प्रकाश जो आपकी रेड लाइट होती है इसका सबसे कम प्रकीर्णन यहाँ पर होता है, जिसके कारण ये दूर से देखी जा सकती है, इसीलिए इसका प्रयोग किया जाता है और ये धुंध में भी दिखाई देती है। क्वेश्चन नंबर दोस्तों अगर आप कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आपके लिए सबसे ज़रूरी होता है mock test. Mock test देने से क्या होता है, आपको पता चलता है कि आपका कौन सा सेक्शन वीक है और उसके साथ साथ यहाँ पर टाइम मैनेजमेंट भी होता है। तो यहाँ पे देखेंगे टेक्स्ट बुक का अगर आप पास लेते हैं तो इसमें आपको बत्तीस हज़ार प्लस mock test मिल जाएंगे साढ़े चार सौ एग्जाम के लिए। ऑल इंडिया लेवल पर जितने भी एग्जाम कंडक्ट होते हैं सभी का पास आपको यहाँ पर मिल जाएगा। साथ में दस लैंग्वेज में आपको यहाँ पे टेस्ट प्रोवाइड किए जाते हैं और इसमें इतने बच्चे अभी ऑलरेडी एक्टिव हैं, तेरह पॉइंट चार लाख, ठीक है। तो यहाँ पर इसका एग्जाम पास ले सकते हैं। तो बेसिकली अगर आप आई सी आर एग्जाम की बात कर लेते हैं तो देखिए इसमें नंबर ऑफ स्टूडेंट जो अभी इतने इनरोल हो चुके हैं और इसमें टोटल इक्यानवे आपको टेस्ट मिलेंगे, जिसमें आप देखेंगे कि इससे क्या होगी, आपकी तैयारी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हो जाएगी। तो आई सी आर एग्जाम का अभी देखिए, अब यहाँ पे क्या करेंगे, विकास अगर आप you code use करेंगे, ठीक है, विकास कोड यूज करेंगे तो आपको पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट भी मिलने वाला है। थ्री आवर सेल में आप यहाँ से पास ले सकते हैं जो आपका थ्री नाइन्टी नाइन का पड़ने वाला है। अगर आप हमारा कूपन कोड विकास यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ पर उनसठ रुपये का ऑफ मिलेगा। आई सी आर एग्जाम के लिए इनरोल होते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको बावन चैप्टर टेस्ट मिल जाएंगे, बीस सब्जेक्ट टेस्ट मिल जाएंगे, दस फुल टेस्ट मिल जाएंगे और नौ mock test आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर आप पास को ले सकते हैं। अगला देखेंगे, इसमें कहते हैं कि बढ़ते हुए पौधे को निम्नलिखित में से किस तत्व की सबसे अधिक मात्रा की आवश्यकता होती है। एक पौधा जो अपनी ग्रोथ में है तो उसको सबसे ज़्यादा किस तत्व या फिर एलिमेंट की आवश्यकता होगी, तो याद रखेंगे वो आपको हो जाएगा नाइट्रोजन। नाइट्रोजन इसका राइट आंसर हो जाएगा, सबसे ज़्यादा उसको नाइट्रोजन की आवश्यकता पड़ती है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अब अगले प्रश्न में देखिए तो कहते हैं कि जब किसी धातु का पृष्ठ विकिरणित किया जाता है तब इलेक्ट्रॉनों का निष्कासन क्या कहलाता है, ठीक है। जब किसी धातु का जो पृष्ठ है वो किरणित किया जाएगा तो उसको हम क्या कहलाएंगे, तो वो होता है यहाँ पर प्रकाश विद्युत प्रभाव, ठीक है। प्रकाश विद्युत प्रभाव जो होता है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा, इसको आपने पढ़ा होगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला देखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कितना इंपॉर्टेंट है, तो इसमें कहते हैं कि एस्बेस्टस, एस्बेस्टस द्वारा रोग फैलता है, ठीक है। एस्बेस्टस द्वारा कौन सा रोग फैलता है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, बहुत ही आसान है, वो आपका हो जाएगा जो वात स्फीति होता है वह रोग एस्बेस्टस द्वारा फैला रोग होता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे, इसमें कहा गया कि भार के अनुपात में हाइड्रोजन ऑक्सीजन का अनुपात कितना होता है, यानी कि यहाँ पे देखिए जो आपका अगर देखें जो पानी है ना एच टू ओ होता है, तो इसमें हाइड्रोजन ऑक्सीजन का अनुपात पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा ए वाला, यानी कि A one is to eight के रेशियो में ये होते हैं आपके हाइड्रोजन और ऑक्सीजन वाटर में। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे, इसमें कहते हैं कि निम्नलिखित में से कथनों पर विचार करना है। अब दो कथन यहाँ पर आपको दे रखे हैं तो इन पे विचार करते हैं, तो चलिए देखिएगा। तो पहला कथन है कि सूर्य द्वारा चांद पर लगने वाला गुरुत्व बल पृथ्वी द्वारा चांद पर लगने वाले गुरुत्वीय बल की तुलना में अधिक होता है। ये यहाँ पे चीज़ें बोली गई हैं, तो इसका मतलब क्या है, ये बिल्कुल सही चीज़ बोली गई है, क्योंकि क्योंकि देखिए सूर्य द्वारा चांद पर लगने वाला गुरुत्व बल पृथ्वी द्वारा चांद पर लगने वाला गुरुत्व बल की तुलना में अधिक होता है, ठीक है, बिल्कुल सही कहा। फिर कहते हैं कि निर्वात यानी कि जो वैक्यूम में एक भारी पिंड हल्के पिंड की तुलना में द्रुत गति से करता है, ठीक, गिरता है, तो ये यहाँ पे गलत पॉइंट है, ठीक है, ऐसा नहीं होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, मात्र एक जो पहला वाला कथन है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन क्या है, वो हो जाएगा यहाँ पर आपका ए वाला सही हो जाएगा, यानी केवल वन। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे।
अब देखिए, अब अगले प्रश्न में जो बोला गया है उसमें क्या कहते हैं कि स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से निदान के लिए रोगियों को ऑक्सीजन के साथ दी जाने वाली गैस कौन सी है। जब श्वास संबंधी जिनको सांस की प्रॉब्लम हो जाती है उसको उससे निपटने के लिए, या फिर बेसिकली जो कहते हैं, जैसे मान लीजिए अगर आप पानी में जा रहे हैं या फिर किसी पहाड़ी एरिया में जा रहे हैं, वहाँ पे क्या होता है ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, ठीक है, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो उसमें किस चीज़ का यूज़ किया जाता है, हीलियम गैस का यूज़ किया जाता है। किसमें, हीलियम का यूज़ किया जाता है। जैसे पर्वतारोही होते हैं वो अपने साथ हीलियम लेकर जाते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। प्रश्न संख्या अगला देखिए तो कहते हैं कि इनमें से कौन सा एक सुमेलित नहीं है, यानी कि कौन सा इसमें जो है करेक्टली मैच्ड नहीं है। तो देखेंगे तो कहते हैं कि जो सेल्सियस है वो टेम्परेचर से डिनोट किया जाता है, किलोवाट आवर विद्युत है, और यहाँ पे जो आपका आर एच गुणक है वो आपका रक्त का होगा। लेकिन जो पैमा रिएक्टर पैमाना है आर्द्रता का नहीं बल्कि किस चीज़ का होता है, ये आपका होता है भूकंप यानी कि अर्थक्वेक को मापने का। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, डी हो जाएगा, कि यही यहाँ पर आपको गलत सुमेलित किया। तो गाइस क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहता है कि जो आपकी एक्स रेज होती हैं, जो एक्स किरणों में क्या चीज़ें समाविष्ट होती हैं, तो देखिएगा वो क्या होता है, एक तो विद्युत और चुंबकीय विकिरण। क्या होते हैं यहाँ पे आपका जो विद्युत होता है यानी कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक दोनों चीज़ें क्या होती हैं इसकी यहाँ पे होती हैं, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से किसे किसे तरंगे एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाती हैं। जो हमारी वेव्स होती हैं वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक क्या चीज़ ले जाती हैं, तो याद रखेंगे वो क्या ले जाती हैं, आपकी ऊर्जा, जो एनर्जी होती है उसको ये अपने साथ ले जाती हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि आपकी जो वेव्स होती हैं अगर एक स्थान से दूसरे स्थान पर ट्रेवल करती हैं तो वो अपने साथ एनर्जी को लेके जाती हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखें तो इसमें कहते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी एक्स किरण की एक लाक्षणिक विशेषता नहीं है। बेसिकली यहाँ पे जो एक्स रेज है ना, इसकी एक विशेषता जो नहीं है वो देखिएगा। तो इसमें जो एक इसकी विशेषता कौन सी नहीं है, तो चलिए मैं आपको पूरा क्वेश्चन इसमें दिखा देता हूँ। तो पहला कहता है कि उनके प्रचार के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, उनके जो है ट्रेवलिंग के लिए किसी आवश्यकता नहीं होती, तो ये तो बिल्कुल सही है। फिर कहते हैं वे परावर्तन के नियम का पालन करती हैं, बिल्कुल सही है। वे प्रकाश तरंगों की गति से चलती हैं, ये भी सही है। तो वे अनुदैर्ध्य प्रकृति की होती हैं, ये गलत है। यहाँ पर ये क्या होती है, ये अनुदैर्ध्य प्रकृति की नहीं होती हैं। तो पंद्रह का राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, क्योंकि इसमें पूछा गया था कि इनमें से इसकी विशेषता नहीं है, एक्सरसाइज की कौन सी विशेषता नहीं है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहते हैं कि सूची वन को सूची टू से मिलान करना है। बेसिकली यहाँ पे जो आविष्कार दिए, यानी कि जो जिन्होंने जिस वैज्ञानिक ने जिसकी जिसको खोज करी है वो यहाँ पर आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो कहते हैं कि शरीर में जो रक्त परिसंचरण है उसकी खोज किसने करी, विलियम हार्वे ने करी, बिल्कुल सही है। अब स्टेथोस्कोप है, इसकी खोज किसके द्वारा करी गई थी, ये करी गई थी रेने लैनेक के द्वारा। किसके द्वारा, रेने लैनक के द्वारा। अब एक्सरे की खोज करी थी रॉन्टजन ने, यहाँ पे ईसीजी की जो खोज करी थी गई थी विलियम ने, याद रखेंगे। चलिए इस तरीके से आप इसको मैच करेंगे तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका यहाँ पर ए वाला हो जाएगा, यानी कि one four two three. Question number अगला देखें तो इसमें कहते हैं कि निम्नलिखित में कथनों में से कौन सा सत्य है। अब ये जो कथन दे रखे हैं इनमें बेसिकली जो एक सत्य है वो आपको बताना है। तो सत्रह में देखिए तो इसमें कहते हैं कि आपका डीडीटी रोगाणुनाशक है, ये यहाँ पर गलत है। फिर टीएनटी एक कीटनाशक, ये भी गलत है। कहते हैं आरडीएक्स जो है एक विस्फोटक है, ठीक है, ये बिल्कुल यहाँ पे सही बात है। जो आरडीएक्स होता है मूवी वगैरह में सुने होंगे, तो आरडीएक्स जो है एक विस्फोटक होगा। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो होगा यहाँ पर क्या आपका ये होगा सी वाला, यानी कि आरडीएक्स विस्फोटक है, ये बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए तो कहते हैं कि एलपीजी सिलेंडर में दाब के अंतर्गत द्रव रूप में मुख्यतः गैसों के किस मिश्रण को भरा जाता है। जो एलपीजी सिलेंडर होते हैं, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, इसका फुल फॉर्म होता है, तो इसमें क्या भरा जाता है, प्रोपेन और ब्यूटेन। कौन सा होता है, प्रोपेन और ब्यूटेन जो है ये लिक्विड फॉर्म में सिलेंडर में भरे जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अगले प्रश्न में कहते हैं कि भारी जल का जो क्वथनांक है बेसिकली वो क्या होगा, ठीक है। जो भारी जल का मतलब क्या है, जो आपका डी टू होता है। यहाँ पे इसका पूछा जाता है कभी कभी कि फॉर्मूला कहता है डी टू ओ जो है ना, इसका यहाँ पे क्वथनांक है वो कितना होता है, तो याद रखेंगे ये होता है यहाँ पर एक एक पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस कितना होता है, और नॉर्मल वाटर का कितना होता है वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। सो गाइस क्वेश्चन नंबर बीस कहता है कि दूध का अपेक्षित घनत्व ज्ञात किया जा सकता है। तो दूध का जो अपेक्षित घनत्व है, जो डेंसिटी है, वो किस तरीके से ज्ञात करी जा सकती है, तो याद रखेंगे लैक्टोमीटर। लैक्टोमीटर से आप इसको ज्ञात कर सकते हैं, बहुत ही आसान था। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं कि निम्नलिखित तत्वों पर आपको विचार करना है। अब इनमें से विचार करना है और चीज़ें बतानी क्या है, ये बताना है कि कौन सा तत्व जो इसमें मैग्नेटिक है या फिर चुंबकीय है। तो देखिएगा तो इसमें अगर आप ध्यान से देखेंगे ये कोबाल्ट जो है ये आपका होता है, और उसके साथ साथ यहाँ पर जो आपकी आ, जो निकेल है ये रहता है, ठीक है। सोना और चांदी जो ये मैग्नेटिक में नहीं आते हैं, तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर क्या होगा, ए और थ्री, यानी कि बी आपका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे चलिए अगला देखेंगे। अब अगले प्रश्न में देखिए तो क्या कहते हैं कि जो तत्व ऑक्सीजन पर प्रतिक्रिया नहीं करता है वह कौन सा है, ठीक है। जो ऑक्सीजन के साथ बेसिकली यहाँ पे रिएक्शन नहीं देता है वह तत्व इनमें से कौन सा हो जाएगा, तो देखिएगा जो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन नहीं देगा वो आपका बेसिकली हीलियम हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा हीलियम जो है वो आपका ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन नहीं करता है, आयोडीन के साथ रिएक्शन करता है, क्लोरीन के साथ करता है, नाइट्रोजन गैस के साथ करता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला देख लेंगे। अगले प्रश्न में देखिएगा तो कहते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है, इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है। तो ग्रीन हाउस गैस जो है इसमें से कौन सी नहीं है, तो वो क्या हो जाएगा, एक तो आपका मीथेन ये ग्रीन हाउस में है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन ग्रीन हाउस में है, कार्बन डाइऑक्साइड ग्रीन हाउस में है, नाइट्रोजन जो गैस है ये बेसिकली ग्रीन हाउस में नहीं है, याद रखेंगे नाइट्रोजन जो है लगभग 78% हमारे एटमॉस्फेयर में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर अगर देखें 24, तो इसमें कहा गया कि थोरियम और यूरेनियम 233 ईंधन चक्र का उपयोग करने वाला विश्व का प्रथम रिएक्टर कौन सा है? ठीक है, जो थोरियम और यूरेनियम 233 है, इसका जो सबसे पहले किसने यूज किया था? तो याद रखेंगे ये प्रथम था यहाँ पे कामिनी। ठीक है, याद रखेंगे कौन सा था? कामिनी था। तो चलिए इसका ऑप्शन भी दिखा देते हैं। तो कामिनी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत का प्रथम कौन सा है? अप्सरा है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे, इसमें कहते हैं कि भारतीय परमाणु विद्युत निगम लिमिटेड की स्थापना कब करी गई? तो यहाँ पे देखिए स्टेटी जीके में आ सकता है। तो कहते हैं कि भारतीय परमाणु विद्युत निगम लिमिटेड की स्थापना कब करी गई थी? तो इसका राइट आंसर हो गया यहाँ पे उन्नीस सौ सत्तासी। कब करी गई थी? उन्नीस सौ सत्तासी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा, तो इसमें कहते हैं कि भारत यूरेनियम निगम लिमिटेड स्थित है। तो भारत जो यूरेनियम निगम लिमिटेड है कहाँ पर है? वो जादूगोड़ा में हो जाएगा, याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अगले में कहते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस जो है फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में प्रयोग की जाती है? जो फलों को पकाया जाता है, जो कच्चे तोड़ लिए जाते हैं उसके बाद उसको पकाया जाता है, तो कौन सी गैस है? वो आ जाएगी आपके एथिलीन। एथिलीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अगले प्रश्न में देखिए तो कहते हैं कि परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना कब की गई थी? ठीक है, परमाणु ऊर्जा विभाग है जो, इसकी स्थापना कब करी गई, अपने भारत की बात कर लेंगे तो 28 का राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका बी, यानी कि अगस्त उन्नीस सौ चौवन में परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना करी गई थी। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। तो राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला भारत में स्थित है, कहाँ पर है? तो राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला भारत के पुणे में स्थित है। कहाँ पर है? पुणे में स्थित है भारत की रासायनिक प्रयोगशाला। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं कि फलों का मीठा स्वाद किसके कारण होता है? देखिए जो फल होते हैं बहुत मीठे होते हैं कोई कोई, तो, तो इसमें क्या होता है, जो, अ, मीठा फल होता है यानी उसका कारण क्या होता है, वो होता है फ्रक्टोज। क्या होता है इसका कारण? फ्रक्टोज जो है ये इसका कारण होता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं कि निम्नलिखित में से कौन यौगिक बना सकता है? यौगिक जो बना सकता है, जो कंपाउंड बना सकता है वो कौन सा है? तो 31 का बेसिकली राइट आंसर क्या हो जाएगा? जेनॉन हो जाएगा। जेनॉन है ना, ये आपकी जो एक गैस होती है ये आपकी यौगिक बना सकती है। क्वेश्चन नंबर अगला देखें तो कहते हैं कि क्षारीय मृदा धातु किसके तत्व को कहा जाता है? बेसिकली यहाँ पे जो बेसिक, अ, जो होते हैं नेचर में वो कौन सी धातु होती है? तो याद रखेंगे जो ग्रुप टू में, ठीक है, ग्रुप टू में जितने भी यहाँ पे आपके मेटल पाए जाते हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं, वो आपके क्षारीय मृदा धातु के रूप में आते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अब अगले प्रश्न जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें कहता है कि भारी जल की खोज, जो भारी जल है, जो हमने बताया था आपकी डी टू ओ, ठीक है, की खोज यूरे के द्वारा कब की गई थी? तो इसकी खोज यूरे के द्वारा कब करी गई, इसके ऑप्शन देख लेते हैं।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1932 में। कब? 1932 में। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं कि ऑयल ऑफ विट्रॉल किससे कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट, कई बार प्रश्न पूछा जा चुका है एग्जाम्स में। तो ऑयल ऑफ विट्रॉल जो कहा जाता है इसका राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका सल्फ्यूरिक एसिड। ठीक है, सल्फ्यूरिक एसिड जो होता है, जो बेसिकली यहाँ पे इसको H two S O four के नाम से भी हम जानते हैं, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर ये ऑयल ऑफ विट्रॉल के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखें तो कहते हैं यहाँ पे कि कंपनसेशन बिंदु क्या होता है। बेसिकली जो कंपनसेशन पॉइंट है वो होता क्या है, तो चलिए इसको भी हम यहाँ पे ध्यान से देख लेते हैं। तो कंपनसेशन पॉइंट में बेसिकली क्या होगा, जब प्रकाश संश्लेषण की दर श्वसन की दर के बराबर होती है, इसी को कहते हैं हम यहाँ पे कंपनसेशन पॉइंट। किसको कहते हैं? जब प्रकाश संश्लेषण की दर श्वसन की दर के बराबर होती है तो कंपनसेशन पॉइंट कहलाता है। इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है बहुत ज़्यादा। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अब इसमें कहा गया कि पक्षियों व सरीसृपों में उत्सर्जी पदार्थ कौन सा होता है। जो पक्षी हैं या फिर जो सरीसृप हैं, इसमें जो उत्सर्जी पदार्थ है वो कौन सा है, वो तो सभी को पता है, यूरिया होता है। यूरिया क्या है, ये आपका उत्सर्जी पदार्थ में आता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखें तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन मानव शरीर में रक्त कैल्शियम के स्तर को बढ़ाता है। जो ब्लड में कैल्शियम के स्तर को बढ़ा देता है कौन सा हार्मोन है, तो देखिए कितना अच्छा प्रश्न ये हो जाएगा, पैराथार्मोन। ठीक है, पैराथार्मोन क्या है, ये हमारे ब्लड में कैल्शियम के लेवल को इंक्रीज करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में देखिएगा। तो भाई लोग क्वेश्चन अगर पसंद आ रहे हैं, वीडियो पसंद आ रहे हैं तो इसको लाइक भी जरूर करिए। तो इंसुलिन का उत्पादन किया जाता है, तो ये तो बहुत ही आसान है। तो इंसुलिन का उत्पादन जो होता है आइलेट्स और लैंगरहैंस के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? आइलेट्स एंड लैंगरहैंस के द्वारा। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो इसमें कहते हैं कि जार्विक सेवन क्या है। बेसिकली जो जार्विक सेवन है ना, ये है क्या, तो थर्टी नाइन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये है आपका कृत्रिम हृदय। ठीक है, जो हमारा हार्ट है ये बेसिकली यहाँ पे जो मैन मेड है, यानी कि जो इंसानों के द्वारा बनाया गया है, ये आपका एक कृत्रिम हृदय के नाम से जाना जाएगा। क्या है ये? Jarvik seven. Question number thirty four forty देखें तो इसमें कहते हैं कि दूध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है। जो यहाँ पे जो आपका मिल्क प्रोटीन होता है उसको पचाने वाला जो एंजाइम है वो कौन सा होगा। तो फोर्टी का राइट आंसर क्या होगा, वो हो जाएगा यहाँ पर ए वाला, यानी कि रेनिन। रेनिन इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अगले प्रश्न में देखें तो कहते हैं कि रोडोप्सिन, जिसे दृश्य बैंगनी भी कहा जाता है, मानव शरीर के किस भाग में होता है। ठीक है, जो रोडोप्सिन है जिसे दृश्य बैंगनी भी कहा जाता है, मानव शरीर के किस भाग में होता है। तो फोर्टी वन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो आपका यहाँ पर आँख में होता है। कहाँ पे होता है? आँख में ये होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। इसमें कहते हैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आपको यहाँ पे मिल जाएगी इसकी पीडीएफ, ठीक है। बेसिल कैलमेट गुएरिन वैक्सीन जो आपकी बीसीजी की टीका है, जो बीसीजी का टीका है बेसिकली, तो इसका फुल फॉर्म एक बार देख लीजिएगा, बेसिल कैलमेट गुएरिन वैक्सीन निम्न में से किस रोग की रोकथाम के लिए एक टीका है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका टीबी होता है। बीसीजी का रोग जो होता है वो टीबी के लिए होता है बेसिकली, यानी कि क्षय रोग होता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो इसमें कहते हैं कि मानव त्वचा, बाल, आँखों और उनका रंग देने वाले रंजक या पिगमेंट को क्या कहा जाता है, ठीक है। जो मानव त्वचा, बाल और आँखों को उनका रंग देने वाले जो पिगमेंट होता है उसको क्या कहते हैं, वो हो जाएगा यहाँ पे मेलेनिन। क्या होगा, मेलेनिन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं आपका जो सोमेटोट्रोपिन डैश का दूसरा नाम है, जो सोमेटोट्रोपिन है ये किसका दूसरा नाम है, तो याद रखेंगे वृद्धि हार्मोन, जो आपका ग्रोथ हार्मोन है उसको यहाँ पर हम सोमोटोट्रोपिन के नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखें तो कहते हैं कि मानव शरीर का कौन सा अंग ऑस्टियोपोरोसिस नामक बीमारी से प्रभावित होता है। बहुत आसान है, ऑस्टियो मीन्स होता क्या है बेसिकली, ये हड्डियाँ होती है, तो हड्डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, मानव शरीर का जो अंग है जो ऑस्टियोपोरोसिस से यहाँ पर होता है प्रभावित, वो होती हैं हड्डियाँ। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे कहते हैं कि जो मैल्पीसियन नलिकाएं निम्न में से किससे संबंधित है, ठीक है, जो मैल्पीसियन नलिकाएं हैं ये किससे संबंधित होती हैं, तो चलिए इसके हम ऑप्शन इसको देख लेते हैं। तो इसका ऑप्शन यहाँ देखिएगा तो इसका राइट आंसर जो होगा यहाँ पर कीटों के उत्सर्जनी अंग, ठीक है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कीटों के, जो आपके इंसेक्ट के उत्सर्जनी अंग होते हैं उनको कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो कहते हैं कि इंसुलिन में कौन सी धातु पाई जाती है। जो आपका इंसुलिन है किसके द्वारा यहाँ पे जो स्रावित किया जाता है, पैंक्रियाज के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा इसके धातु जो उपस्थित होते हैं इसमें कौन कौन से हैं, वो होता है आपका जस्ता, ठीक है, जो जस्ता है वही पाया जाता है सिर्फ। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, सी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए फोर्टी एट, तो इसमें कहते हैं कि श्वेत फुसफुस रोग डैश में पाया जाता है। जो आपका वाइट फुसफुस रोग है वह किसमें पाया जाता है, तो याद रखेंगे ये कहाँ पे होता है, ये आपका सीमेंट उद्योगों के कर्मचारियों में। कहाँ पे होता है, जो सीमेंट उद्योग है ना वहाँ के जो कर्मचारी हैं उनको एक रोग हो जाता है जिसको हम श्वेत फुफ्फुस रोग के नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन देखिए तो कहते हैं कि जो न्यूमोटैक्सिस केंद्र स्थित है वो कहाँ पर है, ठीक है, जो न्यूमोटैक्सिस केंद्र स्थित होता है कहाँ पे, याद रखेंगे वो होता है पोन्स में। कहाँ होता है, पोन्स में न्यूमोटैक्सिस केंद्र स्थित होता है। क्वेश्चन नंबर लास्ट देखें इस प्रैक्टिस सेट का, तो कहते हैं कि युगलिना में आहार सामग्री के रूप में संग्रहित होता है, ठीक है, युगलिना में जो आहार सामग्री के रूप में संग्रहित होता है वो क्या हो जाएगा यहाँ पर, वो आपका हो जाएगा पैरामाइलान कोशिकाएं, ठीक, क्या हो जाएगा? पैरामाइलान कोशिकाएं इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जिन लोगों को ये प्रैक्टिस से टफ लग रहा है तो एक बार ध्यान में रखिएगा कि कब तक आप आसान आसान करते रहेंगे, ठीक है। कुछ कठिन करेंगे तभी दोबारा से क्वेश्चन आपके आंखों के सामने आएगा तो आपको लगेगा कि यार हमने इसको पढ़ा था और इसका राइट आंसर ये हो जाएगा। तो इससे क्या होगा, आपको ये हमेशा के लिए तैयार हो जाएंगे। तो सारे के सारे प्रश्न जो हैं वो आपके एग्जाम में कठिन भी आते हैं, मॉडरेट भी आते हैं और ईजी भी आते हैं। तो कठिन जो कर लेता है उसके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि कठिन जो प्रश्न होते हैं उनको कोई नहीं कर पाता, मात्र एक दो परसेंट लोग ही करते हैं, उन्हीं का सिलेक्शन हो जाता है। और जो इजी होते हैं वो तो हंड्रेड में से नाइन्टी परसेंट लोग करके आते हैं। तो देखिएगा पचास में से आपने कितना सही किया है ये हमको कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें। Thank you so much.